राम राम दोस्तों कैसे ओवासा करता हूँ अच्छे ही होगे हिंदू जोट्सी में पंचक क्या होता है पंचकों में सुब कारी करना क्यों निसेध है आईए जानते हैं जोट्सी सास्त्र के अनुसार पंच नचत्रों के सयोग को पंचक कहा जाता है इन पांच नशत्रों में धनिष्ठा, सत्विसा, पूर्व भद्रपद, उत्तर भद्रपद और रेवती है जब चंद्रमा कुम और मीन राशी पर रहता है तब उस समय को पंचक कहते हैं जोत्सी सास्त्र में पंचक को असुब माना गया है पंचक कितने प्रकार का होता है और इसमें कौन-कौन से काम नहीं करने चाहिए पंचक के दोरान कुछ विसेश काम करने की मना ही है महा में आने वाले पंचक में इन पांच नशत्रों की गणना की जाती है गनिष्ट सत्विसा पूर भद्रपद उत्तर भद्रपद तथा रेवति ये नचत्र पर जब चंड़मा गोचर करते हैं तो उस काल को पंचक काल कहा जाता है जोद्सी सास्त्र के अनुसार ग्रहे और नचत्र के अनुसार ही किसी कार को करने या ना करने के लिए समय तेंग किया जाता है जिसे हम सुब या असुब महुरत कहते हैं जोद्सी सास्त्र के अनुसार मानता है कि सुब महुरत में आरंब होने वाले कार के परिणाम मंगल कारी होते हैं जबकि सुब महुरत को अंदेखा करने पर कार में वाधाय आ सकती हैं और उसके परिणाम अपिक्छा कृत्तो मिलते नहीं बलकि कई बार बड़ी छती होने का ख के योग को ही पंचक कहा जाता है इसलिए पंचक को जोसी सुग नचत नहीं मानते कब होता है पंचक जब चंद्रमा गोचर में कुम्ब और मीन रासी से होकर गुजरता है तो ये समय असुम माना जाता है इस दोरान चंद्रमा धनिष्ठा लेकर सद भिसा पूर्व पंचक कहा जाता है कुछ कार ऐसे हैं जिसे विसेश रूप से पंचक के दोरान करने की मना ही होती है पंचक के प्रकार पंचक प्रमुक रूप से पांच प्रकार के माने चाते हैं इसमें रोग पंचक रूप पंचक चोर पंचक मृत्य पंचक और अगनी पंचक है रोग प पंचक में पांस दिन के लिए सरीरिक और मानसिक रूप से काफी यातनाएं जहलनी पड़ सकती हैं, इसलिए स्वास्त के परती विशेश रूप से सावधान रहने की आवसकता होती है, इस दोरान यग्गो पवित करना भी वर्जित माना जाता है, निरिप या राज पंचक इ सुमवार से मानी जाती है, इस दोरान किसी नई नोकरी को जोईन करना असुब माना जाता है, लेकिन नोकरी सरकारी हो तो इसके लिए इसे सुब माना गया है, सरकारी नोकरी इस पंचक में जोईन करने से लाब मिलता है, इस पंचक की सुरुवार से होती है, इस पंचक के द अगर ऐसा किया जाता है तो उसमें आर्थिक नुकसान होने का खत्रा बना रहता है, मुरित्य पंचक ये सनिवार को सुरू होता है, जोत्सी सास्त्र के अनुसार जोकिम से भरा कोई भी कारे इस पंचक के दोरान नहीं किया जाना चाहिए, विवा जैसे सुप कारों की भी इस दोरान मना ही होती है, इसमें जान और माल का नुकसान हो सकता है, इसलिए इसे मृत्य पंचक कहा जाता है, अगनी पंचक ये मंगलवार को सुरू होता है, घर बनाना हो या फिर एक घर से दूसरे घर में प्रस्थान करना, अट्वा ग्रह प्रवेस करना, अगनी पंचक के दोरान इन कारे को नहीं किया जाता नायले संबंदिक कारे को इस पंचक के दोरान किया जा सकता है इसके अलावा बुद्धवार और गुरुवार को शुरू होने वाले पंचक में उपर दी गई बातों का पालन करना जरूरी नहीं माना गया है इन दो दिनों में शुरू होने वाले दिनों में पंचक के पांच कामों के अलावां किसी भी तरह के सुब काम किये जा सकते हैं, पंचक का कौन सा नचत्र है, इसके लिए हानिकारक है, पंचक धनिष्ठा नचत्र से शुरू होता है और रेवती नचत्र तक रहता है, इसमें धनिष्ठा नचत्र में अगनी क भे रहता है इस समय दच्छिन दिसा की यात्रा अत्वा छत दलवाने या फिर घास लकडी इंधन आधी भी एकतित नहीं करना चाहिए वहीं सत्विसा नचत्र में कारे के दोरान आपसीकल है वाद विवाद और जगड़ा होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं इसलिए इस नचत्र के दोरान कारे को नहीं किया जाता बहुत ही जरूरी हो तो अत्रिक्त सावधानी जरूर रखें पूर्व भद्रपद नचत्र आपकी सेहत के लिए हानिकारक होता है अत्य है इस दोरान अपनी सेहत का जरूर ध्यान रखना चाहिए उत्तर भद्रपद नचत्र व्यवसाईक रूप से आपके लिए बहुत हानिकारक होता है इस दोरान अपनी जेब समाल कर रखें अनावस्यक और अत्रिक्त खर्चा वही रेवती नचत्र में भी धन की हानी होने की संभावनाएं रहती हैं, वही पंचक में यदि किसी की मिरित्यु हो जाती है तो उसका अंतिम संसकार फिसेश विधी के तहट किया जाना चाहिए, अन्यथा पंचक दोस्त लगने का खत्रा रहता है, जिस कारण परिवार में प किसी विद्वान ब्राममण की सलाह लेनी चाहिए और अंतिम संसकार के दोरान सव के साथ आटे या कुष के बनाए हुए पांच पुतले बनाकर अर्थी के साथ रखें और सव की तरही इन पुतलों का भी अंतिम संसकार पूरी विधी विधान से करना चाहिए, इस दोरान क कोई पलंग, चारपाई, बेडादी नहीं बनवाना चाहिए। आना जाता है कि पंचक के दोरान ऐसा करने से बहुत बड़ा संकट आ सकता है। पंचक शुरू होने से खत्म होने तक किसी यात्रा की योजना ना बनाएं। मजबूरी वस कहीं जाना भी पड़े तो दच्चिन दिसा में जाने से परहेच करें क्योंकि ये यम की दिसा मानी जाती है। इस दोरान दुरभटना या अन्यविब्दा आने का खत्रा आप पर बना रहता है। पंचक में करने योग सुबकारे पंचक में आने वाले नचत्रों में सुबकारी भी किया जा सकता है। पंचक में आने वाला उत्तर भद्रपद नचत्र वार के साथ मिलकर सरवर्थ सिद्धी योग बनाता है। वहीं धनिष्ठा सत भिसा पूर्व भद्रपद वे रेवती नचत यात्रा वे पार मुन्णन आदी सुब कार्य में सेष्ट माने गए हैं। पंचक में आने वाले तीन नचत्र पूर्व भद्रपद उत्तर भद्रपद वे रेवती रविवार को होने से आनंद आदी 28 योगों में से तीन सुब योग बनाते हैं। इस प्रकार हैं चर इस्तिर्वे परवर्द इन सुब योगों से सफल्वे धनलाप का विचार किया जाता है। महुरत चिंतामडी ग्रंथ के अनुसार पंचक के नचत्रों का सुब भल धनिष्ठा और सता भिसा नचत्र चल संग्यक माने जाते हैं। इनमें चलित काम करना सुब माना गया है। जैसे यात्रा करना वहन खरिदना मसीनरी संबंदित काम सुरू करना सुब माना गया है। उत्तर भद्रपद नचत्र इस्तिर संग्यक नचत्र माना गया है। इसमें इस्तिर्ता वाले काम करने चाहिए। जैसे बीजबोना, ग्रह परवेश, सांती पूजन और जमीन से जुड़े इस्तिर कारे करने में सफलता मिलती है रेवती नचत्र, मेत्री संग्यक्त्म होने से इस नचत्र में कपड़े वेपार से चमंदित सोधे करना, किसी विवाद का निप्टारा करना, गहने खरीदना, आदी काम सुभ माने गए है इन नचत्रों के सैयोग से पंचक नचत्र आता है चंद्रमा एक रासी में ढाई दिन रहता है अते दो रासियों में चंद्रमा पांच दिन तक रहता है इन पांच दिनों के दोरान चंद्रमा धनिष्ठा, सताभिसा, पूर्ग भद्रपद, उत्तर भद्रपद और रेवती से गुजरता है इस कारण ये पांचों दिन पंचक कहे जाते हैं दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी? कॉमेंड में जरूर बताना जय स्री राम